नमस्कार मैं हूँ मोनीका जाइस्वाल और आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज योगी सरकार का बड़ा आदेश आया है यूपी के स्कूल इस सेशन में नहीं बढ़ा सकेंगे फीस फीस न बढ़ने से अभिभावकों को बड़ी रहात मिली है सभी बोडों के सभी विध्यालेओं पर लागू होगा यादेश बड़ी रहम जानकारी विध्याले बंद रहने की अवधी में नहीं देना होगा परिवहन शुल्क तो ये बड़ी रहम जानकारी योगी सरकार का ये बड़ा और राहत भड़ा फैसला सामने आया है अब विध्याले जब तक बंद रहेंगे तब तक परिवहन फीस अविभावकों को नहीं देनी होगी स्कूल बंद रहने की अवधी में नहीं देना होगा परिवहन खा शुल्क और इसी के साथ योगी सरकार का ये बड़ा और एहम आदेश सामने आया आपको बता दे यूपी के स्कूल अब नए संत्र में नहीं बढ़ा सकेंगे फीस जो भी नया सत्रह अब होगा उसमें फीस नहीं बढ़ाए जाए इसकूल की तरफ से जो फीस अभी जारी है वही फीस रहेगी इसी के साथ सभी वार्डों के सभी विध्यालों पर ये नियम लागू किया जाएगा और विध्याले बंद रहने तक परिवहन का शुल्क भी अभिभावकों से स्कूल नहीं ले सकता इस फैसले के बाद अभिभावकों में खुशी नजर आई क्योंकि लगातार अभिभावक के मांग कर रहे थे कि स्कूल बंद होने के बादू भी बहुत ज्यादा फीस वसूरी जा रही है जबकि पिछले डेड़ सालों से स्कूल बंद है और बच्चे और लाइन पढ़ाई क रहे हैं ऐसे में इसकूल दुआरा ज्यादा फीस लेना बिल्कुल गलत है जिसके बाद योगी सरकार का ये बड़ा आदेश सामने आया योगी सरकार का ये बड़ा और एहम फैसला यूपे के स्कूल अब नए सत्र में फीस नहीं बढ़ा सकेंगे और इसी के साथ फीस ना बढ़ने से अभिभावकों को बड़ी राहत मिली है क्योंकि लंबे वक्त से अभिभावक मांग कर रहे थे सभी बोडों के सभी विध्यालों पर ये नियम लागू होगा इसके साथ ही विध्याले बंद रहने पर परिवां शुल्क भी अभिभावकों से स्कूल नहीं ले सकेगा तो योगी सरकार का ये बड़ा और एहम आदेश सामने आया जिसके बाद अभिभावकों निराहत की सांस ली और इसी के चलते अब उनके जेब पर ज्यादा खर्च भी नहीं पड़ेगा क्योंकि लॉक्डाउन है ऐसे में कहीं लोग के पास नौकरी नहीं है या फिर जो र जो जी रोटी का संकट है ऐसे में योगी सरकार का ये फैसला वाकई बहुत एहम फैसला है तो योगी सरकार ने आदेश जारी कर दिया है अब योपी के स्कूल नए सत्र में फीस नहीं बड़ा सकेंगे फीस ना बढ़ने से अभिभावकों में खुशी है इसी के साथ सभी बोर्डों के सभी विध्यालों पर यादेश लागू होगा विध्याले बंद रहने पर भी परिवहान शुल्क नहीं लिया आजा सकता है इसको खुलने के बाद ही इसकूल परिवहान शुल्क ले सकता है तो आपको बता दे कोरोना का वक्त चल रहा है ऐसे में ये बड़ा फैसला है हमारे समवादता विजे मिश्रा हमारे साथ सिदे जुड़ चुके हैं जी विजे लगातार बहुत समय से अभिभावक इस चीज़ की मांग कर रहे थे और आखिर ये आदेश आने की बाद अभि से बाते बहुत खुशी होगी उसमें कोई भी बदलाओ इस बाद नहीं कर पाएंगे यानि जो बढ़ोतरी है वो नहीं कर पाएंगे इसके अलाबा ये भी कहा गया है साथ साथ में कि परिवहन शुल्क जो है वो यहाँ पर स्कूल नहीं ले पाएगा क्योंकि जब यहाँ पर शारी पढ़ाई ऑनलाइन ह तो ऐसे में जो परिभन शुर्क लेती है विद्याले वह नहीं ले सकती है साथी साथ ये भी कहा गया है कि इस में ओफ लाइन परिक्षा कि कईלה नहीं हो रहे हैं तो ऐसे में परिक्षा काया च्टा है खेल से जड़ा हुआ फीस, लैब से, लाइब्रेरी से, से कंप्यूटर से वार्षिक फंक्शन से यह जो भी गतविदियों का जो शुल्ग था उन में से कोई भी शुल्ग जो है वो इसकूल नहीं ले पाएगी यानि जो फीस है वही फीस स्ट्रक्शर सी यहां पर ले सकती है इसके लावा तीन माह का फीस की अगर देने में अविभ पावक संग और यहां पर स्कूल एससियेशन के बीच में एक गतिरोध की सिती बनी हुई थी वह कहना था कि जब कोई पढ़ाई स्कूल में नहीं हो रही है तो वो फीस क्यों दे और ऐसे में स्कूल का कहना था कि यहां पर कर पढ़ाई नहीं भी हो रही है लेकिन जो टीच पावक संग पर पावक संग और यहां पर तीन महीने का एक साथ नहीं दे सकते हैं तो प्रतिमा यानि मासिक तरीके से भी वो फीस को चमा कर सकते हैं जी विजी या अदिश कब से लागू हो जाएगा दिखें इस नए सत्र से इसे लागू करने की बात कही गई है यानि जो नए सत्र शुरू होगा इस नए सत्र की जो प्रतिमा इसको करोना काल के लिए ही बनाया गया है तो ऐसे में जिनका भी जो बकाया है या जो इसके पहले फीस नहीं दे पाए है या जो पिछले सत्र में भी जिन्नोंने फिस नहीं दी है तो उन सब पर ये पूरे लागू होगा क्योंकि जो गतिरोथ था वो पिछले ही Corona सतर से चल रहा था, काफी लबे समय से फीज जो है वो अविभावकों ने नहीं जमा की थी, तो ऐसे में इस पूरे स्ट्रक्शर को ने को लागू किया जाएगा विजे इसी के अलावा विभाओकों ने ये भी कहा था कि हमें जो तीन महीने की चुट्टियां होती है उसकी फीस भी इंक्लूट गी जाती है सकूल की तरफ से जबकि छुटियों में फीस लेना गलत है इसको लेकर क्या आप कुछ अब नए बताएं है आदेश उसमें बदलाव होगा देखें मोनिका जो पिछले जिस तरह से जिस तरह का फीस इस्ट्रक्शन आपको रोखना चाहूंगे आप बने रहे हैं हमारे साथ जल्द रोटेंगे आपके पास जिप्टी सीन दिनेश शर्मा भी हमारे साथ जुड़े हुए दिनेश जी ये बताएं कि जो नया आदेश है उसके मुताबिक क्या कुछ नया होगा देखें जो वर्ष 2019-2020 में आश से 2 साल पहले जो सुल्क की संचना थी उसी संचना के आधार पर वर्ष दोैजार 2021-22 में भी स्ल्क लिया जायगा या बढ़ystem ना तो पिछले वर्ष करने की अन्मती गयी थी ना इस वर्ष करने की अन्मती दी जा रही है अगर किसी विद्याले के द्वारा बढ़ा हुआ सुल्क बढ़ा के कोई सुल्क लिया गया होगा दूसर बढ़े हुए सुल्क को भविस्ट में जो दी जाने वाली किस्ते हैं सुल्क की उनमें समाज़ित किया जाएगा इसके साथ ही जो करमचारी हैं जो सिक्षक हैं उनके वेतन को विद्याले सुनिचित करेंगे हाँ ये बात जरूरिस में रखे गई है कि परिच्छा क्योंकि आफलाइन संचालित नहीं है इसलिए परिच्छा सुल्क अगर परिच्छा संचालित नहीं की गई है तो परिच्छा सुल्क ना लिया जाए बस अगर उसका उपयोग नहीं हो रहा तो परिवन सुल्क ना लिया जाए जो विज्ञान प्रयोक साला है या प्रीरा है या वास्य कुत्तों के नाम पे जो सूल्क लिया जाता है क्यानी अब सब्सक्राइब तक ये शुल्क ना लिया जाए इस परकार का नियोचन आज की सास्नादिस में हमने किया है जी और इसको सुपर्वाइज करने का काम जिजला विद्याले निरिक्षक करेगा अगर कोई सिकायट सुल्ख के संदर में होगी तो जो हमारे सुल्ख नियामक समिती बनी वी है जिलों में दिलाजगारी की अतचता में उसको प्रत्या वेदन दिया जा सकता है वो उसमें निर साथ मेलेगी यह कोई प्रश्म नहीं है आपका चुकि जो विबस्था चल रही मैंने उसमें जो वद्दी करते उसपर उसनु जैसा चल रहा था उसमें जो की नया पंधा उसनु पे हमने रोक लगाई है और इस प्रकार की कोई भी विद्रति चशंगति कोई अगर वह उसम जी दिनेश यी आदेश कब से लागो हो जाएगा अधिक मानिय मंत्री जी से एक सवाल है मेरा दिनेश जी से एक छोटा सा सवाल है आप एंकर मैंने इसको इस्पश याँ सास नादेश में प्रशुनोट में ने इस्पश है कि जब तक इनका उपयोग नहीं हो रहे है नहीं मानों एक मेने परियोग नहीं किया बसका तो एक मेने का सुल्क नहीं लेंगे परिवान का अगर एक मेने कोई परिष्चा का संचलन नहीं हुआ दो मेने का तो उनका परिष्चा का सुल्क नहीं लेंगे कीड़ा कर नहीं कराएगे जिस महां में उस महां का कीड़ा सुक नहीं लेंगे जी जी धन्यवाद धन्यवाद जी दिने जी तमाम जानकारी के ले आपका बहुत शुक्रिया और वाकरी ये बेहस सरहानी कदम है क्योंकि अभिभावा कलंबे समय से ये मांग कर रहे हैं और कोरोना की दौर में कहीं ऐसे अभिभावा के जो अपने बच्चों की फीज भी बड़ी मुश्किल से जुटा पा रहे हैं ऐसे में ये पेहद ही एहम आदेश योगी सरकार के तरफ से आया है जी विजे जी बिल्कुल यहां पर यह कहा जा सकता है कि एक अच्छा आदेश है क्योंकि मुनिका आपको बता देए कि इसके पहले भी जो शुल्क लिया जाता था उसमें कहीं न कहीं जो आपका स्कूल फीज होती थी उस फीज के साथ में जो अन्य शुल्क लिया जाता था वो कहीं काफी जादा रहता था जिसमें बिल्डिंग फीस को भी जोड़ा जाता था परिक्षा सुल्क लाइबरेरी शुल्क और तमाल ऐसे शुल्क रहते थे जो फीस को बढ़ा करके डबल कर देते थे यानि अगर आप 600 रूपए स्कूल फीस दे रहे हैं तो करीब 1200 अगर ये शुल्क जो इसकूल फीस है वो उन्हें मिलती रहेगी तो कम सकम इसके जरिये से वो इसकूल में अपने सिक्षकों को वेतन दे सकते हैं तो ये योगी सरकार की तरफ से और मैं डिप्टिसीम धिनिश शर्मा साब को इस कारी के लिए धन्यवाद भी देना क्योंकि यहाँ पर कहीं ने कहीं परिवहन शुल्क ही देखा जाये तो हर मैंने 500-600 रुपए हर एक स्कूल का सामयन तोर से रहता है बिल्डिंग फीस को हर साल जोड़ा जाता है लैबरेटरी फीस लैबरेरी शुल्क खेल शुल्क और जो वहाँ पर उत्सों होते थे उसका भी अविभावकों से ही लिया जाता था जो हजार डेड़ हजार और दो हजार क्या असपास रहते थे तो मुझे लगता है कि इन सब शुल्क से उन्हें काफी राहत मिलेगी और उन्हें सिर्फ स्कूल फीस ही देना पड़ेगा जो अन्य शुल्कों से घटाने के बाद एक सिहाई ही रह जाता है और मुझे लगता है कि इससे इभावक भी खुश होंगे क्योंकि एक बीच का रास्ता निकलना मोनिका बहुत जादा जरूरी था क्योंकि यहां पर एकदम से फीस ना देना कहीं ने कहीं स्कूलों के लिए भी काफी जादा मुश्किल खड़ी कर सकता तो ऐसे में यह जो बीच का रास्ता सरकार ने निकाला है वो कहीं ने कहीं दोनों तरफ रहा देने वाला है